ये फाउंटें से गेते पानी का शोर रंगी रंगी लाइटों के बीद बस्ता डिजे इनमस्त गानों पर फिरकते बच्चे पार्क में खेल और जूलों का आनंद लेते लोग आप सोच रहे होंगे कि भला ये कौन सी जगह है जहां एक ही जगह पर फैमली के साथ पिकनिक करने की सारी सुविधाएं मौजूद है ये है दिल्ली के शाहीन बाग के पास ओकला इस्तेत कालंदी कुंज का पार जहां आप पूरी फैमली के साथ क्वालिटी टाइम बिता सकते हैं यहां पर पेड़ों की छाओ मौजूद है बच्चों के लिए तरह-तरह के जूले हैं बच्चे ट्वाय कार भी चला सकते हैं यही नहीं क्रिकेट, फुटबॉल और बैडमिंटन का मज़ा भी ले सकते हैं और जब भूक लगे तो खाने की भी ववस्था है और अंधेरा होने पर तो इस पार्क का नजारा ही कुछ और होता है रंग बिरंगी लाइटों के बीच गिरता फाउंटेन का पानी और डीजे की धुन पर थी रखते बच्चों के कड़ देखा फाउंटेन देखा, सीसो देखा, स्विंग देखा, स्लाइट देखा, मंकी बार देखा, बहुत सारी चीज़े देखी दिल्ली के कालंदी कुछ पार की खासियत ही यही है कि जो एक बार इस पार्क में आता है, वो खुद को बार बार आने से नहीं रोक पाता बच्चों के लिए तो यह पार किसी जन्नत से कम नहीं है यहां उनके खेलने से लेकर जूला जूलने तक और खाने की भी यानि बच्चों के जरूरत की सारी सुविधाएं यहां मौजूद है कालंदी कुन पार्क में जैसे ही रात होती है तो नजारा एकदम बदल जाता है पार्क रंग बिरंगी लाइटों से बुलसार हो जाता है और तरह तरह के फाउंटिन से गिरते पानी की ध्वनी मानो दिमाग में जलतरंग छेड़ देती है खास बात यह है कि यहां का टिकट भी ज्यादा महंगा नहीं है यानि फूल पैसा वसूल है फैमिली के साथ फोटो खीच कर यादे संजो कर ले जाएए यह पार्क मुझे बहुत पसंद आया है इस वेरी ब्यूटिफूल पार्क और यहां पर फांटेन, जूले, बहुत सारी ग्रीन ग्रास, बहुत ही मस्त पार्क है बाइक चलाई, और जूला-जूला, और चीज़ खाई पार्क is very good, मैं first time आये तो मुझे बहुत अच्छा लगा, लोगों को आना चाहिए इस पार्क में, बहुत अच्छा लगा मुझे first time आके यहां पर आके हमको अच्छा लगता है, यहां फैमिलीज होती हैं, इंजॉय कर सकते हैं, फिल सकते हैं शेहरों की दौरती भागती जिन्दगी में, इंसान वैसे ही पूरा टेंशन और स्ट्रेस से भरा रहता है, ऐसे में आप विकेंड में कालंदी कुझ पार्क में आकर, परिवार के साथ सुकून के कुछ लम्हों के साथ, अपने आपको तरो ताजा कर सकते हैं झाल झाल